हेलो फ्रेंड, आज हम यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं hindalco इंडस्ट्री शेयर का technical analysis. तो अपने यहाँ पे आप देख सकते हैं स्टॉक में आज के दिन लगभग लगभग दो परसेंट की तेजी हमें देखने को मिल रही है। स्टॉक में पाँच सौ रुपए के लेवल पे ब्रेकआउट हो चुका है, अब स्टॉक ऊपर की तरफ चल रहा है। तो अगला target यहाँ पर क्या सेट करना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर ब्रेकआउट ऑलरेडी सस्टेन हो चुका है। यदि यहाँ पर फ्रेश एंट्री लेंगे तो क्या target और क्या स्टॉप लॉस रखना चाहिए, इस पर हम कर लेते हैं चर्चा। तो अपने यहाँ पर आप देखिएगा, आपके सामने यहाँ पर जो चार्ट प्रेजेंट किया गया है यह वीकली कैंडलस्टिक पैटर्न चार्ट। यहाँ पर एक कैंडल एक वीक को रिप्रेजेंट करते हुए आपको शो कर रही है। नीचे की तरफ अगर देखा जाए तो यहाँ पर हमने देखा लगभग लगभग तीन सौ अस्सी रुपए के आसपास स्टॉक कंसोलिडेट कर रहा था। ये देखिएगा, यहाँ से स्टॉक के अंदर आपको तेजी दिखाई दी थी और ये तेजी स्टॉक को सीधा ऊपर लेकर के जाती है। कहाँ तक? लगभग पाँच सौ साठ रुपए तक। फिर से स्टॉक में होती है गिरावट और लगभग लगभग चार सौ रुपए तक की हमें गिरावट देखने को मिलती है। यहाँ से स्टॉक में फिर हमें जंप देखने को मिला और लगभग छह सौ तीस, छह सौ पैंतीस रुपए तक स्टॉक में हमें तेजी देखने को मिलती है। और इसके बाद एक बड़ी गिरावट होती है जो कि स्टॉक को लगभग तीन सौ नौ रुपए, तीन सौ दस रुपए तक गिरा देती है। ये देखिएगा, इसके बाद स्टॉक में हमें स्लो मूव देखने को मिलता है, धीरे धीरे करके स्टॉक ऊपर की तरफ चलता है लगभग चार सौ चालीस तक। अब स्ट्रॉन्ग सपोर्ट कहाँ बन चुका है? तीन सौ अस्सी रुपए के आसपास। फिर स्टॉक में तेजी आई, पाँच सौ रुपए तक स्टॉक गया, फिर गिरावट हुई तीन सौ अस्सी रुपए के आसपास, फिर हल्की फुल्की तेजी हमें देखने को मिली। यहाँ पर चार सौ रुपए पे सपोर्ट लेकर के स्टॉक एक बार फिर से पाँच सौ रुपए के लेवल पे रेजिस्टेंस को फेस कर रहा है। ये देखिएगा, पाँच सौ रुपए से हमें रिजेक्शन दिखाई देता है, मतलब पाँच सौ पे जाकर के प्रॉफिट बुकिंग हमें यहाँ पर देखने को मिलती है। फिर स्टॉक के अंदर आपको गिरावट देखने को मिली। ये देखिए, यहाँ से स्टॉक फिर ऊपर की तरफ चलता है और पाँच सौ रुपए का जो लेवल है इस लेवल पे आकर के स्टॉक के अंदर आपको ब्रेकआउट दिखाई दिया और ये ब्रेकआउट यहाँ पर आप देख सकते हैं सस्टेन होता हुआ हमें दिखाई दे रहा है। यदि यहाँ से ब्रेकआउट जो हुआ है ये ब्रेकआउट सस्टेन करेगा तो ऊपर की तरफ अगला target क्या हो सकता है, तो यहाँ से आपका अगला target छह सौ रुपए या फिर साढ़े छह सौ रुपए के आसपास भी आप स्टॉक को जाता हुआ देख सकते हैं। लेकिन कम से कम मुझे लगता है स्टॉक यहाँ से ऊपर की तरफ चलेगा तो छह सौ रुपए के आसपास डेफिनेटली आपको target दिखाई दे सकता है। लेकिन यदि आप पाँच सौ चालीस के आसपास बाइंग कर रहे हैं तो आपका स्टॉप लॉस आपको क्या रखना चाहिए? यदि आप छह सौ रुपए के target के लिए जा रहे हैं तो छह सौ रुपए के target के लिए आपका जो स्टॉप लॉस है नीचे की तरफ पाँच सौ बीस रुपए का आपको रखना होगा। पाँच सौ बीस रुपए आपका स्टॉप लॉस रहेगा, छह सौ रुपए आपका target और आपकी जो एंट्री है वो पाँच सौ चालीस रुपए के आसपास आप यहाँ पर कर सकते हैं। तो फ्रेंड, ये था हमारा टेक्निकल व्यू hindalco share को लेकर के। इसी तरह के और भी वीडियो पाने के लिए चैनल को अभी लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you so much for watching this video.